अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। आज सुबह जब मैं उठी ना तो बहुत शदीद बारिश हो रही थी और मेरा ख़्याल है काफ़ी देर से हो रही थी। मैं तो उठी हूँ तकरीबन पौने छः के करीब, तो उस टाइम भी जो है ना बहुत शदीद बारिश थी और ये तकरीबन रुकी है साढ़े दस के करीब ना। और आज हमारी हेल्पर भी नहीं आई थी क्योंकि उनकी कोई डेथ हो गई थी किसी की, तो वो उसने आज नहीं आना था और ड्राइवर मेरा भी जा चुका था मेरे हस्बैंड के साथ। तो खैर मैंने सोचा कि ऊपर चलती हूँ कि जो टेरेस पे पानी इकट्ठा हो जाता है ना उसको वाइपर लगा के तो साफ़ कर दूँ, क्योंकि अभी हमने रेनोवेशन करवाई है तो सारी पॉलिश वगैरह हुई है और उस उससे पहले कहीं ऐसा होता रहा है कि बारिश होती होगी ना तो मैं एक दिन बाद जाके ऊपर धुलवाती थी, तो वो जो पानी खड़ा रहता था ना वो खड़ा रह रह के ना इस पिलर वाली साइड पे ना निशान पड़ गए हुए थे, तो वो निशान पानी के जाते ही नहीं थे। पता नहीं या हमारा पानी कुछ ठीक नहीं था उस टाइम, नमक वाला पानी था। अब तो खैर पानी वाटर सप्लाई का आने शुरू हो गया है, लेकिन उस टाइम मुझे लगता है पानी में गड़बड़ थी शायद इस वजह से ना। तो वो तो मैं डरी हुई थी उस वक्त से, इतने बुरे लगते थे ना निशान, जितना भी वाइपर लगा लो कूच लो उसको, लेकिन वो साफ़ नहीं होते थे। तो अब मैं क्या होता है कि बारिश जैसी ही होती है, कोई घर हो ना हो, हेल्पर हो ना हो, मैं सबसे पहला काम ये करती हूँ ऊपर छत पे जाती हूँ और जाकर ना वाइपर लगा लेती हूँ ताकि फ़िलहाल पानी शानी जो है ना जो खड़ा हुआ है वो निकल जाए। और यहाँ पर नीचे भी इसी तरह यही हाल था, सुबह सफाई वगैरह तो हो गई थी क्योंकि मेरी आदत बनी हुई है हेल्पर आए ना आए, मैं सुबह जैसे ही उठती हूँ ना उसके बाद मैं अपने काम शाम ख़त्म कर लेती हूँ फटाफट ना। तो बस यही था, मैं अंदर की तो सफाई हो गई हुई थी, लेकिन ये बाहर बारिश के बाद मैंने कहा जो जितना भी है ना पानी वगैरह इकट्ठा हुआ उसे साफ़ कर लेती हूँ। और बारिश के बाद ना यकीन करें कि पौधे इतने निखर जाते हैं ना, बड़े ही प्यारे लगते हैं। अच्छा, अगर डेली सफाई हो रही है, डेली फर्नीचर साफ़ हो रहा है, हर चीज़ डेली की डेली हो रही है ना, हर काम, तो आपको इतना बर्डन नहीं आपके ऊपर पड़ता है। आराम से हर चीज़ जो है ना नीट नज़र आती है। अगर एक चीज़ को भी आप ले लें ना, किसी एक कमरे को साफ़ करके, तो यकीन करें कि हमें हमारे पे इतना बोझ नहीं पड़ता फिर। और रूटीन में जितना भी बड़ा घर होगा ना तो वो संभलता रहेगा। और बड़े घर को संभाल के रखना भी यकीन करें बहुत मुश्किल काम है, इतना मुश्किल काम है ना कि बस दिमाग भी जो है ना वो उलझा ही रहता है हर काम के अंदर। यहाँ पर मैंने ये मैट उठाया था तो ये एक टेबल पड़ा हुआ है उसके ऊपर रख दिया था क्योंकि इस पे पानी बहुत ज़्यादा इकट्ठा ही भारी हो गया था, इतना उठाया ही नहीं जा रहा था।
तो मैंने उठा कर इसके ऊपर रख दिया, जब सूख जाएगा तो फिर दोबारा डाल दूँगी। उसके बाद फिर मैं अंदर आई हूँ, अंदर आके एक टेबल रहता था तो मुझे ये था कि मैं उसको भी अच्छी तरह से साफ़ कर लूँ क्योंकि निशान वगैरह पड़े हुए थे उस पर, तो मैंने वाइप लिया और वाइप से ना मुझे बड़ी आसानी हो जाती है, हर चीज़ बड़ी नीट और साफ़ हो जाती है ना, बड़ी अच्छे तरीके से साफ़ हो जाती है। तो बस इसको मैं साफ़ करूँगी और उसके बाद जनाब दोबारा से रूटीन वाले कामों में दोबारा लग जाएंगे। एक दो दिन से मेरे छोटे बेटे को काफ़ी सारा टेम्परेचर हो रहा था, उसको गले जो है ना उसके बड़े ख़राब हुए थे, तो बाबा ने उसकी मेडिसिन वगैरह दी और टेम्परेचर वगैरह काफ़ी तेज़ था उसको। अब आज कोई तबीयत उसकी ठीक हुई थी तो उसने कहा मामा मुझे ना फ्रूट चाट बना दो। तो बस यहाँ पर मैं उसके लिए फ्रूट चाट बनाने लगी थी क्योंकि इतने दिन जो है ना वो कहते हैं ना बुखार में इतना मुंह कड़वा हुआ था, कोई चीज़ उसके खाने को दिल ही नहीं कर रहा था। तो आज उसका दिल किया है खाने को क्योंकि तकरीबन तीन चार दिन गुजर गए हैं, तो अब कुछ बेटर थी उसकी तबीयत। तो अब उसने मुझसे मांगा तो मैंने कहा चलो मैं अपने बच्चे को ना कोई चाट वगैरह बना कर दे देती हूँ और थोड़ी सी खुद भी खा लूँगी। बच्चे बीमार हो जाए ना तो यकीन करें कि किसी काम में दिल नहीं लगता, दिल परेशान रहता है और बोझल बोझल सा इंसान जो है ना वो अपने आप को फ़ील करता है। मेरी तो शुरू से आदत रही है, बच्चे बीमार हो जाए ना मुझे ऐसे लगता था जैसे कि बस मैं तो अब कोई काम कर ही नहीं ना सकना, मैंने तो बस बच्चों के साथ मैं लग के बैठ जाया करती थी। अब तो माशाल्लाह बड़े हो गए हैं बच्चे, तो अब <laughs> इस तरह तो नहीं बैठते, लेकिन ये है कि ज़हन जो है ना वो बड़ा डिस्टर्ब हो जाता है बच्चों को बीमार होने की वजह से। शुक्र अल्लाह का कि आज कुछ बेहतर हुआ है मेरा बेटा, तो अल्लाह ताला ने उसको सेहत दी है। तो बस अब जो है ना मैंने थोड़ा सा आज मेरा दिमाग फ्रेश हुआ है, मैंने कहा चलो शुक्र अल्लाह का कि ठीक हो गया मेरा बच्चा। डेली रूटीन में इंसान के बहुत से काम होते हैं, है ना? इतने काम इतने काम के ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते हैं। और मैं सोचती हूँ अक्सर कि शादी से पहले मैंने कभी किसी काम को हाथ भी नहीं लगाया था, बिलीव मी, हाथ भी नहीं लगाया था। और यकीन करें कि जिस दिन हमारी वीकेंड होता था ना, हमारी कॉलेज से छुट्टी होती थी, तो अब्बू ने क्या करना कि हमारी आंखों पे रोशनी ना पड़े, कर्टन सारे आगे कर देने कि मेरे बच्चे सो रहे हैं तो इनकी आंख ना खुले। तो अम्मी ने अक्सर अब्बू को कहना कि ख़राब कर रहे हो इनको, ये अब्बू ने कहना आगे जाके जो करना होगा कर लेंगी, देखा जाएगा जब टाइम आएगा ना। किसी चीज़ में सीरियस तो थे ही नहीं हम। तो खैर शादी के बाद भी काफ़ी अरसा तक जो है ना वो इतना कोई ख़ास काम नहीं किया, आ, लेकिन ये जो आपको सीधा करते हैं ना, ये आपके बच्चे करते हैं। जब ये पैदा होते हैं ना इंसान सीधा हो जाता है बिल्कुल। तो खैर साथ साथ काम की बात भी कर लें, अब तो हम बड़े जो है ना वो काम काज वाले हो गए हैं। <laughs> अब तो प्रोडक्टिव लाइफ गुजारते हैं क्योंकि अब आदत हो गई है ना इसी लाइफ की। तो खैर ये जो लॉन्ड्री है ना मेरी, इसमें मैंने आयरन स्टैंड भी रखा हुआ है और इस पे मैंने अपनी ग्रॉसरी की जो अलमारी है वो भी रखी हुई है जिसमें ग्रॉसरी करके मैं रखती हूँ। और यहाँ पर मैंने ये बास्केट्स रखी हुई हैं, जिसमें एक में कलरफुल कपड़े होते हैं, एक में वाइट होते हैं और एक में चादरें और टॉवल होते हैं, ठीक है। इससे ये होता है कि आसानी हो जाती है कि पता होता है कि कौन सी मैंने बास्केट आज खाली करनी है। और दूसरी साइड पे मैंने अपनी मशीन रखी हुई है, लॉन्ड्री मेरी काफ़ी बड़ी है तो इसलिए जो है ना आसानी हो जाती है मुझे ना हर चीज़ को सेटल करने में, कपड़े वगैरह। और बैकयार्ड है तो बड़ी इजी हो जाता है कपड़े डालने में भी। और यहाँ पर चाय बन रही है और चाय के बगैर तो जी शाम हमारी मज़े की होती ही नहीं, क्योंकि चाय के बगैर तो मुझे ऐसा लगता है पूरा दिन जो है ना बड़ा फजूल गुजरा है।
तो जनाब यहाँ पर मैंने कप केक बनाए और।
टेस्टी बने थे और फर्स्ट टाइम बनाए थे मैंने। और मैं तो सोचा करती थी कि ज़िंदगी में कभी मैं बेकिंग नहीं कर सकती, लेकिन जब ये मैंने बनाए ना तो मैंने अपने आप को शाबाश दी कि वाह जी वाह, बड़े मज़े के कप केक बनाए हैं। तो खैर कहने का मकसद ये है कि औरत जो है ना उसको अल्लाह ताला ने ऐसी मिट्टी से बनाया है कि वो अपने आप को ना उस अपने माहौल में ना अपने आप को उसी तरह ढाल लेती है जैसा कि उसको माहौल मिलता है, और अपनी लाइफ को प्रोडक्टिव लाइफ बनाने में देर नहीं लगाती। और एक सुघड़ और समझदार औरत की यही एक अलामत है। तो जनाब ये चेक करें मेरे कप केक्स कितने मज़े के यमी से लग रहे हैं ना, टेस्टी। तो बस यहाँ पर हमारी चाय भी तैयार हो गई थी, वो हमने डाली और उसके बाद हमने इन कप केक के साथ चाय को एंजॉय किया। तो ये था जी मेरा आज का व्लॉग, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।